Hi guys, welcome to my channel easy knitting classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए गाइस, एक ये कैप लेकर आई हूँ, काफ़ी रिक्वेस्टेड वीडियो है। इसका एक मैंने छोटा साइज पहले बना के रखा हुआ था, ये न्यू बोर्न साइज मैंने बनाया था, ठीक है। अभी मैं इसका एक बड़ा साइज लेकर आई हूँ आपके लिए इस कैप का, क्योंकि काफ़ी रिक्वेस्टेड थी, रिक्वेस्ट थी कि एक थोड़ा सा मैं एक से दो दो साल के बच्चे के लिए कैप बनाऊँ, तो इसलिए मैं एक बड़ा साइज लेकर आई हूँ। और सेम कलर में मैंने इसको बनाया है क्योंकि ये मुझे किसी ने बोला था बनाने के लिए, किसी के ऑर्डर का है ये। और अगर आप भी इस तरह के ऑर्डर करना चाहते हैं या इस तरह की कैप बनवाना चाहते हैं तो मुझे ऑर्डर कर सकते हैं। तो और इसमें ऊन बहुत कम लगी है, मात्र बत्तीस ग्राम ऊन में ये बनके कंप्लीट हो गई है। सिलाइयाँ मैंने इसमें नौ नंबर की यूज की हैं, बच्चों के लिए थोड़ी सी मोटी सिलाइयाँ यूज करेंगे, थोड़ी सी लूज तो अच्छी रहती हैं, ठीक है। वो बनाने का तरीका मेरे दूसरे चैनल पे मिल जाएगा, इस वीडियो में मैंने नहीं बताया है क्योंकि वीडियो बहुत लंबे हो जाते हैं। और मेरा दूसरे चैनल का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको, वहाँ पे मैंने वो बनाने को बताया हुआ है कि किस तरह से ये वो बना सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा। चलिए फिर इसको देख लेते हैं कि इसको हम किस तरह से बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक कैप बताने जा रही हूँ, turban cap. वैसे मैंने अपने दूसरे चैनल पे इसका वीडियो शेयर किया हुआ है, तो वहां पे मैंने ये छोटे साइज में बनाई थी, जीरो से नाइन मंथ या छह मंथ के बच्चे के लिए, ठीक है। अभी मैं थोड़ा सा इसकी रिक्वेस्ट थोड़ी सी ज़्यादा थी, डिमांड थोड़ी सी ज़्यादा थी, तो मैं इसका बड़ा साइज बनाने वाली हूँ। और अभी मैं एक से दो साल के बच्चे को आ जाए, एक से दो साल के बच्चे का साइज बनाऊंगी। अब देखिएगा यहाँ पे सबसे पहले मैंने ये नॉर्मल वूल वूल यूज की है, बेबी वूल है। और यहाँ पे मैंने इसको इतना बना के रखा हुआ है, बिल्कुल सीधा सीधा है, सिंपल सिंपल बिगनर्स है तो भी आप इसको बना सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसको आइडिया बता दूंगी, ठीक है। अब मैंने इसका कितना बनाया है ये मैं बता देती हूँ, थोड़ा सा इंची टेप से नाप के। देखिए यहाँ पे ये मैंने बनाया है चार इंच से थोड़ा सा एक पॉइंट ज्यादा ही है, सवा चार इंच के आसपास। अब ये मैंने कैसे बनाया है ये बता देती हूँ। यहाँ पे मैं आपको पहले बताती हूँ, ये मैंने फंदे डाले हैं 84, ठीक है, 84 स्टिचेस मैंने यहाँ पे डाले हैं, चौरासी फंदे। और इसके बाद यहाँ पे चौरासी फंदे डालने के बाद मैंने दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए आठ सिलाइयां कंप्लीट की हैं। देखिए इस तरफ से भी उल्टा बनाया है और रॉन्ग साइड से भी मैंने उल्टा बनाया है, तो आठ सिलाइयां मैंने कंप्लीट की हैं। आठ सिलाइयों में ये हमारी चार धारियां, चार लाइंस बन के आई हैं। देखिए वन टू थ्री फोर। इसके बाद मैं इसको फ्रंट साइड से सीधा और रॉन्ग साइड से उल्टा बनाती हुई गई हूँ। चार इंच तक मैंने ये टोटल बना लिया है, ठीक है। बिगनर्स हैं आप तो इसके लिए मैं थोड़ा सा बता देती हूँ किस तरह से, थोड़े से फंदों पे बताती हूँ मैं। यहाँ पे देखिए ये फंदे मैंने डाले यहाँ पे इस तरह से, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। ठीक है, मैं आठ फंदों पे बता रही हूँ, आपने 84 स्टिचेस डालने अगर आपने यही साइज में बनाना है तो। और देखिए सलाइयाँ मैंने इसमें नौ नंबर की यूज की हैं। अब देखिए रॉन्ग साइड से मैं हूँ और पहली सिलाई मेरी है तो मैं इसे उल्टा बना के कंप्लीट करूंगी पूरी सिलाई को। रॉन्ग और फ्रंट दोनों साइड से हम उल्टा उल्टा बनाएंगे, टोटल आठ सिलाइयां बनाएंगे, जिससे कि हमारी ये चार धारियां बन के आ जाएंगी। देखिए इस तरह से जैसे हमने ये पूरी रो निकाल ली। अब हम फ्रंट साइड से आ जाएंगे। एज ए सैंपल मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे देखिए यहाँ से भी हमें पहला फंदा स्लिप करके सभी फंदों को उल्टा बनाना है। तो ये देखिए जैसे मैंने ये दो सिलाइयां बना ली, ऐसे ही छह सिलाइयां मैं और बना लूंगी। ठीक है, ये देखिए एक, एक धारी बन के आ गई, छह सिलाइयां मैं और बनाऊंगी, इस तरह से भी उल्टा, दोनों तरफ से उल्टा। अब देखो ये चार धारियां बन के आ गई, वन टू थ्री फोर। अब यहाँ से हमें सिंपल सिंपल बनाना है। मैं फ्रंट साइड पे हूँ तो पहला फंदा स्लिप करूंगी सीधा, दूसरा फंदा भी सीधा बना के सिलाई पे जितने भी फंदे हैं सभी मेरे सीधे बना लूंगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा, आप ये सोच मत सोचिएगा कि यही कैप का, इसी से मैं कैप बता रही हूँ, ये जस्ट आपको सैंपल बता रही हूँ। रॉन्ग साइड से आ जाएंगे। ठीक है, जो मैंने बना के रख लिया है, कंप्लीट किया है, थोड़ा सा वीडियो छोटा हो जाता है ना उससे तो सही रहता है। देखिए रॉन्ग साइड से हम पूरी लाइन उल्टी बनाएंगे, इस तरह से बता देते हैं तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होता है, क्योंकि लंबे वीडियोस जो हैं लोगों को पसंद नहीं आते हैं। ये देखिए अब इसी तरह से बस इस तरफ से सीधा बनाते जाएंगे और इस तरफ से उल्टा, इसी तरह से बनाते हुए मैंने इसको पूरा चार इंच कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए इस तरह से। ठीक है, तो इसके बाद अब हमें क्या करना है ये मैं आपको बताती हूँ। अब देखिए इसके बाद अब हम करेंगे डिक्रीजिंग। डिक्रीजिंग करने के लिए यहाँ पे देखिएगा इस तरह से हम करेंगे, पहला फंदा हम इस तरह से स्लिप करेंगे, पहले फंदे पे हम नहीं घटाएंगे। इसके बाद यहाँ पे दो फंदों को हम इस तरह से घटाएंगे, देखिए ऐसे, सॉरी बैक लूप से ऐसे घटाएंगे। दोबारा देखिएगा, दो फंदों का एक फंदा करेंगे ये बैक लूप से ऐसे, देखिए वन। अब सभी फंदों को हम सीधा बनाएंगे लास्ट के तीन फंदों तक। लास्ट के जो तीन फंदे हैं वो हम नहीं बनाएंगे। अभी देखिए लास्ट में आ गए, अब हम बिल्कुल सीधा बनाते हुए तीन फंदे रह गए। अब तीन फंदों को हमें देखिए पहले हमने इस तरह से घटाया था स्टार्टिंग में बैक लूप से, अब हम फ्रंट लूप से घटाएंगे, दो का एक कर देंगे और इसे हम सीधा बना देंगे। ठीक है, अब सीधी साइड से हमने ये जो फंदे घटाए हैं यही सिलाई हमें बार बार रिपीट करनी है, इस बात का ख्याल रखिएगा, यही दो सिलाइयां बार बार रिपीट करते हुए जाना है। उल्टी साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे, पहला फंदा स्लिप करके सभी फंदों को उल्टा बना लेंगे। ठीक है, कोई फंदा नहीं घटाएंगे उल्टी साइड से, सभी फंदों को उल्टा बनाएंगे। यही दो सिलाइयां आपने बार बार रिपीट करते हुए जाना है। देखो उल्टी साइड से मैंने ये पूरी रो बना के कंप्लीट कर ली। फ्रंट साइड से एक बार और देख लीजिए, सेम वही करना है जो मैंने पिछली बार सिलाई सीधी सिलाई पे किया था। पहला फंदा देखो हम स्लिप करेंगे, पहले फंदे पे नहीं घटाएंगे। अब दो फंदों को बैक लूप से यहाँ पे इस तरह से दो का एक कर देंगे, ठीक है। हर बार यही करते हुए जाना है हर सिलाई पे। और तब तक देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये इतना बना के कंप्लीट कर लिया। इसको मैं इस तरह से घटाती हुई गई हूँ फंदों को, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। ये ये देखिए लेंथ मैं इसकी आपको बता देती हूँ कितनी हो गई है, इंची टेप से नाप के बताऊंगी। आठ इंच इसकी लेंथ हो गई है। अब हम यहाँ पे फंदों को बंद कर लेंगे। और मैंने ये कितना घटाया है, मेरे पास यहाँ पे कितने फंदे ये भी मैं आपको बता देती हूँ काउंट करके। देखिए यहाँ पे मेरे पास टोटल 52 स्टिचेस हैं, ठीक है, बावन फंदे। अब हम यहाँ पे एक एक करके सभी फंदों को बंद कर देंगे, ठीक है। देखिए एक फंदा स्लिप करेंगे, दूसरा फंदा इसके ऊपर से इस तरह से गिरा देंगे। ये देखिए इस तरह से सभी फंदों को बंद कर देंगे आप एक एक करके। देखिए इस तरह से सभी फंदों को एक एक करके बंद कर लिया। धागे को मैं बहुत नज़दीक से ही कट करूंगी क्योंकि मुझे इसे स्टिचिंग में नहीं लेना, ठीक है। इस तरह से ये बन के आ गया यहाँ पे, ये देखिएगा। और दिखाती हूँ बड़ा करके थोड़ा सा, ये देखिएगा इस तरह से ये आ गया। अब इसको स्टिच कैसे करना है ये मैं दिखाती हूँ आपको। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे ये धागा पड़ा हुआ है ना, इसी को हम सुई में डाल लेंगे इस तरह से। ये निडल है मेरे पास एक इस तरह की, फोकस, यस, ये देखिए। अब देखिए यहाँ पे आपने ये चेन्स दिख रही हैं, ये इनमें आपने ये इस तरह से लेना है। देखिए पहले तो यहीं से स्टार्ट करना है, ऐसे ऐसे।
पूरा लास्ट तक लेंगे इसको। देखिए इस तरह से ये खींचते खींचते जाएंगे इसको धागे को। अब ये ऊपर का एरिया आ गया, अब यहाँ पे लेना है हमें। देखो हर एक चेन में से देख पा रहे हैं ना, ये देखिए। अब ये जो भी हमने ये पूरा जितना भी राउंड लगाया है, ये देखिएगा यहाँ पर मैं रोक के दिखाती हूँ। ये देखिए सबको हम बहुत अच्छे से खींच देंगे इसको इस तरह से, तो ये यहाँ पे एक टर्बन लुक आ जाएगा। खींच के जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहीं पे हम इसे टक करेंगे इस तरह से। देखिए ये दोनों पार्ट आपस में अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए पीछे ले जाके इसको हम हाइड करेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक ये गैप आ गया, एक ये गोला सा बन के आ गया और कैप जो है हमारी इस तरह से बन के आ गई है टर्बन लुक। अब देखिए यहाँ पे अब हम एक बो बनाएंगे। बो बनाना मैंने पहले जो कैप बनाई थी ये वाली सेम उसमें बताया हुआ था। मैं आपको कैप कैप दिखा देती हूँ। देखिए मैंने थोड़े छोटे साइज की बनाई है, ये इस तरह की बो अटैच कर देंगे। तो ये मैंने आपको बताया हुआ है, मैं बता देती हूँ कि क्या क्या बनाना है इसमें। एक तो आपने ये देखिए ये जो पट्टी है कवर करने के लिए ये वाली पट्टी बनानी है। तो मैंने यहाँ पे ये सात फंदे डाल के दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह पंद्रह धारियाँ यानी कि तीस सलाइयाँ बना ली हैं। ठीक है, सात फंदे डाल के दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए तीस सलाइयाँ बनाई हैं। और एक पट्टी मैंने बनाई है ये वाली, इसमें मैंने यहाँ पे देखिएगा सोलह फंदे, देखिए यहाँ से सोलह फंदे डाल के दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह, सोलह ही धारियाँ बना ली हैं, यानी कि सोलह फंदे डाल के बत्तीस सलाइयाँ दोनों तरफ से उल्टी उल्टी बनाई हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये जो कॉर्नर से इन धागों को हम पहले हाइड कर देंगे। ये देखिए ये रॉन्ग साइड है, कोई भी क्रोशिया ले लेंगे इस तरह से। मैं आपको हाइड करना भी बता देती हूँ। इस तरह से ये मैं बता रही हूँ, फिर ये इस तरफ वाला आप खुद से कर लीजिएगा। ये देखिए हो गया। अब इस धागे को हम इस तरह से कट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा। ऐसे ही यहाँ पे सभी धागों को हाइड कर लेंगे। देखिए देखिए हाइड कर लिया मैंने यहाँ पे। अब हम सुई में धागा डाल लेंगे इस तरह से। देखिए देखो ये रॉन्ग साइड है, इस तरफ रखेंगे, इसको हम ऐसे बनाएंगे। ये देखो इस तरह से बिल्कुल सेंटर से इसको हम ऐसे टक कर लेंगे इस तरह से। और इसके ऊपर ये जो पट्टी हमने बनाई है ये रॉन्ग साइड है और ये फ्रंट साइड से इस तरह से हम ऐसे कर लेंगे। ये देखिए आपस में इस तरह से करेंगे। ये देखिएगा, देखिए कितनी खूबसूरत बो हमारी बनके तैयार हो गई। अब इस बो को हम यहाँ पे इस तरह से अटैच कर देंगे। ये देखिएगा इस तरह से। अब ये देखिएगा सेंटर में ऐसे, बैक साइड यहाँ रहेगा इस तरह से। इसे हम यहाँ पे टक कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये बो बनके कंप्लीट हो गया। ये देखिएगा और हमारी ये कैप भी बनके कंप्लीट हो गई है। बहुत प्यारी लग रही है। आई होप कि आपको ये पसंद आई हो और आपको मेरे समझाने का तरीका भी पसंद आया हो। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई तो मेरी इस वीडियो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से सबसे पहले मिलते रहे। और अगर आप इस तरह की कैप ऑर्डर करना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं अपने बच्चों के लिए, किसी के लिए भी, तो मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपको एक नंबर प्रोवाइड कर दूँगी, वहाँ पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।